हत्या के दो फरार आरोपी को च्यांपा पुलिस ने मुंगेर विहार से किया गिरपतार आरोपी पतनी की पूरों में हो चुकी है गिरपतारी चांपा पुलिस ने हत्या के दो फरार आरुपी गिरपतारी किया है और दोनों आरुपी को नेखी रासात भेज दिया है और आरुपी पत्नी की पूर्वा में गिरपतारी हो चुकी है दरासर अर्वीन कुमार वर्मा ने चांपा थाने में रिपोर्ट दज़क राया था कि उसके भई धरमवीर अपने परिवार के सांद चांपा में रहते थे तभी परवारिक विवाद होने पर छोटु कुमार के द्वारा रामवीर वर्मा की गला दबा कर हत्य कर दिया था म्रिता की पतनी सोमा देवी की पूत्र संधिक कुमार और उसकी पूत्री के द्वारा सर्यांथर पूर्वाग एक राय होकर धारामीर वर्मा का सव को जूट के बोरे में भर का तलाब में फेक दिया था मामले की रिपोर्ट और पुलिस ने सभी आरोपियों के खिलाप IPC की धारा 120B, 201 और 302 के तह जुर्मदर जकर व्येचना में लिया था मामले की गम भीरता को ध्यान में रखते वे आरोपियों की पता साजी की जा रही थी तभी वेचना के दावरान आरोपियों के घर में आने की सुचना प्राप्त होने पर चापा पुलिस के द्वारा 12 दे कर आरोपी छोटु कुमार और श्रंदीप कुमार को गिरफतार किया है और दोनों आरोपियों को नई खीरासत में भेज दिया है